हेलो दोस्तों, नमस्ते। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं बिहार शिक्षक पात्रता परीक्षा को लेकर के। आओ Confusion दूर करें। जी हाँ, जैसे कि आप सब ने हमारा वीडियो देखा होगा या फिर यूट्यूब के अदर भी चैनल पे आपने देखा होगा, तो ये बताया जाता है कभी दस तो कभी पंद्रह तो कभी पच्चीस, इतना सारा प्रश्न जो है गलत है bihar tet में, या फिर इसका मार्क्स जो है गलत प्रश्नों का मिलेगा तो मिल सकता है। और हाल ही में मैंने एक वीडियो अपलोड किया तो हमारे पास एक हमारे ही व्यूअर ने ये कमेंट किया कि कभी दस तो कभी बारह तो कभी चार तो कभी पाँच, आखिर कितना गलत है ये क्यों नहीं बताते हो। तो मैं आज इस वीडियो में इसी विषय पे बात करने वाले हैं कि आखिर कंफर्म न्यूज़ जो है वो क्या है। तो पहले स्टार्ट करते हैं दस से बारह प्रश्नों की, जैसे कि दस या बारह मार्क्स की। जैसे कि आप सब जानते हैं कि bihar tet में पेपर टू की अगर बात करें तो एसएसटी में जिस जिनका पेपर जो है हिंदी, इंग्लिश, सोशल साइंस और चाइल्ड डेवलपमेंट जो है, अगर उसको मिला के देखें तो दस प्रश्न जो है पहले बोर्ड ने गलती किया था, ठीक है। और अभी जो है रिवाइज्ड आंसर की जारी किया गया उसमें नाइन प्रश्न को गलत किया गया। तो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं दस से बारह प्रश्न की। तो दस तो पहले ही थे, लेकिन रिवाइज्ड आंसर की जारी में भी दस या ग्यारह ऐसा भी हो सकता है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि दस प्रश्न गलत होगा या बारह, मैं ये कह रहा हूँ कि दस या बारह कोई भी हो सकता है। तो ये Confusion आपका दूर हो गया कि दस या बारह, इसलिए अगर इसका मार्क्स मिल सकता है गलत प्रश्नों के बदले हाईकोर्ट में, जैसे कि आप सब जानते हैं कि टीईटी अभ्यर्थी केस फाइल करने वाले हैं, तो इस तरह से जिन अभ्यर्थियों को अगर लग रहा है कि दस या बारह मार्क्स तक उसका नहीं हो रहा है या फिर दस बारह जो है आंसर अभी भी गलत है बोर्ड में, तो इसका अगर गलत प्रश्न का मार्क्स मिलता है तो वो पास कर जाएंगे। उन अभ्यर्थियों के लिए खास करके ये वीडियो था। अब बात करें चार या पाँच, तो चार और पाँच नंबर जो है वह जो है एक एक्सपेक्टेड कट ऑफ है कि आपको जो है इतना मार्क्स रिवाइज्ड आंसर की में जो है इतना सुधार हो सकता है, ठीक है। वहीं बात करें एक या दो, दो प्रश्नों की या एक या दो मार्क्स की, तो I point nine nine percent sure कि एक या दो प्रश्न रिवाइज्ड आंसर की जो जारी किया गया है उसके बाद अभी जो रिवाइज्ड आंसर की जारी होगा या रिजल्ट जारी किया जाएगा उसमें I am hundred percent नहीं लेकिन ninety nine point nine percent sure हूँ कि एक या दो प्रश्न जो है चेंजिंग होगा और इसका मार्क्स अगर नहीं मिल तो फिर गलत प्रश्नों का मार्क्स नहीं मिलता है तो फिर कुछ कहा नहीं जा सकता है। लेकिन यदि एक या दो प्रश्न ऐसे होंगे जो फिर सही भी हो सकते हैं या गलत भी हो सकते हैं। I am ninety nine point nine nine percent sure हूँ कि एक या दो प्रश्न, तो आप लोगों को ये Confusion अब दूर हो गया होगा कि एक या दो मार्क्स मिलेंगे या चार या पाँच मार्क्स या दस या बारह मार्क्स, टोटल आखिर कितना मार्क्स bihar tet में अभी और भी मिल सकता है या फिर कितना गलत सवाल होंगे। बात रही दस बारह की, तो जैसे कि आप सब जानते ही हैं, मैंने बता ही दिया, यदि गलत प्रश्नों का मार्क्स मिलता है तो इन सारे जो एक दो चार।